कि नवस्कार दुस्तों दूस्तों कि आप पुट्टी के ऊपर डायरेक्ट टाइल लगा सकते हैं कि बुलेंगे सर ये क्या बात कर रहें मनला आप यह कहना चाहने कि पुट्टी कर लिए और उसके बाद जम टाइल लगा देंगे तो ऐसा जो है अगर आप यहां देखेंगे पर यहां पर सबसे बड़ी गलती हो रही है पहले पुट्टी काम कर दिया गया दिवाल के उपर फिर उसके उपर टायल लगाने के राक अत्राइब यह सक्चिस है इन फिचर में क्या यह लगा रहा जाए कि उखर भी सकता है तो तो कि टाइल का प्रोपर्टी क्या करता है कि जब भी लगाते हैं तो इसको लोग इसका बेस क्या चाहिए जो प्लाष्टर वला मॉर्टार का जो प्लाष्टर होने के बाद ऐसाना कि पुट्टी कर दिये तब नहीं और यहां तकि रोफ भी चाहिए तो यह जो यहां पर जो लगाया जा रहा है यह बिल्कुल गलत है तो इससे सवाल यह उठता है इक क्या यह गलत है दुसरा है क्या पुट्टी पर हो सकता है जसाल सब्सक्राइल को जाप देंगे तिसरा है क्या यह सभी है चलेगा कोई दिक्कत नहीं होता है तो अगर लगा देंगे तो पुट्टी में विच्छे पख जाएगा टाइल और इसका है चोथा है कि भाई इसका अगर आपने जो है गलती से अपने दिवाल के उपर पुट्टी कर दिया जहां पर टाइल लगाना था उसका सोलिश होती करा के भी क्या होता है कि जो पुट्टी बालग होता है उस जगह पर लेटा यहां रिय की के ऊपर आप अगर टाइल फिक्स करते हैं यह बिलकूल गलत है ऐसा बिल्कुल ना करें क्योंकि कभी भी पुट्टी को पर यह जो है चिपके गाने अगर चिपक गी गया तो ज्यादा दिन तक टिकेगा नहीं कुछ दिन बाद दिर्द्रेव उखरने लगेगा तो यह गलती है और जायतन मिस्ट्री जो है इसी तरह के गलतियां करते हैं अब है तो अब क्वेशन आता है फिक्सिंग को क्या पुट्टी पे टाइल फिक्स को ले करके जो है पोसेविलेटी कितना प्रसेंट अब यह मैं तो बता दिया आपको चाहें आप सिमेंट और पानी का पैस्ट बनाएए चाहें एड़ेसिव हैं इस्तमाल की जिए यह जो है किदों कुछ करेंगे अब आपका वार गया जो हमने प्लसटेर किया उसके ऊपर एक लेयर आगे पुट्टी का अपुट्टी जो है और अड़ेसिव दोनों का जह से ना बॉपर तरीके इस नहीं हो गा जितना बोन्डिंग एड़ेसिव बनाए जाता है लिए भाई वह पुट्टी के साथ एडेसिब का बॉंडिंग पुर्पर्टी नहीं बनाया जाता है और बेसी बात है कि यह उतना सक्सेट नहीं है अब है कि क्या यह सही है मैं तो बताये दिया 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 मिल्कुल गलत है अब इसका सॉलुशन क्या है कि अब देखिए इसका सॉलुशन भस यही है कि अगर आपने पुट्टी को कर दिये हैं तब है कि आप कुछ इस तरीके से जह है चिपिंग करना पर यह तो मैं थोड़ा थोड़ा दिखाया हूं आपको जो पुट्टी को हटाना परेगा पुट्टी को पूरा पुट्टी तो हटने सकते हटा देंगे तो बहुत अच्छा है लेकिन अगर नहीं अटा सकते हैं तो इसको छेनी मारतुल से इसको तुरा चिपिंग कर देजिए रफ सर्फेस बना देजिए जिससे कि प्लास्टर दिखने लगे तब जाकर कि उसमें वह चिपकेगा तो पुरा जहां एडेसि से पुट्टी के काम कर लिए हैं तब यह है आपका रॉफ का एडेसिब बनाने के बाद जैसमें और पहले क्या होता कि सीमें के साथ जब फिक्स होता था तुरा से समय लगता था लेकिन अब एडेसिव होने से फटा पड़ जा रहा है पुट्टी हटाने के बाद तब आप को इसमें जैसे बन गया आपका रॉफ सर्फिस तो पुट्टी हटाने के बाद जो है तब आप इसमें एडेसिव लगा करके टाइल को फिक्स कर सकते हैं तब अराम से चिपक जागा है और लंबे समय तक रहेगा इन फीचर में उखरेगा नहीं क्याए कि अगर थोड़ा और टाइल फिक्स है तो मोटर के साथ जो है टाइल फिक्स किये हैं तो वह कभी नहीं छोड़ेगा ठीक हो जाता है चिपक जाता है लेकिन यहां पर गिला होने के बाद छोड़ देगा और आपका टाइल गिर जाएगा तो दोस्तों उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको जरूर पसंद आए वहागा पसंद आए जरूर इसको लाइक केजिए शेर केजिए कोमेंट केजिए मिलते हम नेस्ट वीडियो में आज की लबस इतना ही वीडियो प्रदखने के लिए धन्यवाद नमस्कार